जिस तरीके से वेव सिरिस्तांडों के माध्यम से भगवान सिरिराम और सियुजी का अपमान दिखाया गया है उनके नाम पर हसी और मजाक बनाया गया है ये पूरे देश और विश्व के सनातन धर्म हिंदू के सबसे बड़ा अपमान है मैं केंबर सरकार से और सुचना मंत्राले और सुचना मंत्री जी से मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि इसके बनायने वाले जितने लोग है इसके फिल्म में काम करने वाले जितने लोग है इसे हिंदू सनातन धर्म के अपमान करने वाले जितने लोग है उन ततकाल को ततकाल उनके खिलाफ कठोर करवाई करते हुए उनको गिरफतार किया जा रो बेफ सीरिज पर परतिबंद लगाया जाए अखिल भारत हिंदू महासवा और संत महासवा पूरे देश में बेफ सीरिज के खिलाफ आज से धरना परदरसन अंदोलन और ग्यापन देने का काम करेगी और तब तक चलता रहेगा जब तक इन पर कठोर करवाई नहीं होती बेफ सीरिज पर परतिबंद नहीं लग जाता ये सलाखों के पीछे नहीं चले जाते रोज रोज आए दीन बेफ सीरिज और फिल्म के माद्यम से जिस प्रकार से हिंदू सनातन धर्म का अपमान किया जा रहा है यह अपने आप में मरबाहत करने वाला है और सबसे बड़ी चिंता केंडर में परचंड बहुमत की सरकार मोदी जी की है और उसके बावजूद भी इस तरह के अपमान हो रहा है यह अपने आप में हत प्रस्त करने वाला है आश्चर चकित करने वाला है अपने आपको बहुत ठेश पहुचाने वाला है इसलिए हमें सरकार से चाहता हो कि देव निंदा कानून भी इतत्काल बनाए जाये कि कोई भी हमारे देवी देता और भगवापे जो बार बार तिर्मूल के कभी सांसत भगवापे कुछ भी भोलते हैं हिंदूों के खिलाब बलते हैं कोई भी सनातन धर्म और हिंदू पिड़ी करता है नकरात्मक्टिपड़ी करता है अपमान जनक करता है या दिवी देवताओं का अपमान करता है फिल्म और भेव सिरिज के मादम से तो उनको भी मौत की सजा दी जा जैसे इस निंदा कानून में दी जाती है तभी जाकर के सबकी भावनाओं का सम्मान होगा कह नहीं नहीं ये लोग जान बूच करके हिंदू और सनातन के खिलाफ जहर उगिलते हैं ताकि इनको राजनितिक लाब मिले जिसे हिंदू को ठेश पहुचता है संभिधान हमें अधिकार देता है कि ऐसे लोगों पे करवाई होनी चाहिए जो धर्म और भावनाओं को भड़काने का काम कर रहे हैं तो बेब सिरिच के माद्यम से धर्म पे कुठारा गात किया गया और उसी के साथ जिस प्रकार से दलित और सवर्ण का इंगल दिखा करके शवर्ण लड़कियों का बदनाम करने का प्रयास किया गया है ये भी बहुत चिंता जनक है समाज को तोड़ने वाली ये महिला नारी सक्ती जिसको कहते नारी का बहुत बड़ा अपमान है जिस प्रकार से जाती बेद उसमें दिखाया गया है जैसा हमें सुनने में आई है बहुत दूर भागपोर है इनके खिलाफ तोड़ करवाई हो ये हिंदू को बाटना चाहते है हिंदू की भावना को प्रभावित करना चाहते हिंदू सनातन धर्म को ये किसी ने किसी तरीके से टार्गेट कर रहे है इनका उदेश मात्र हिंदू सनातन धर्म के खिलाफ है आता जल्द से जल्द करवाई सरकार करे और इनको सलाखों के अंदर करे और ने तो हमारा पूरे देश में धर्ना परदर्सन अंदोलन जारी रहेगा हरियों राम राम